हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे समर्स का सबसे अच्छा फ्रूट जो हमारे कुदरत की देन है, वो है जामुन, जो हर किसी के लिए अच्छा है। आज हम इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे और इससे हम बनाएँगे बहुत ही रिफ्रेशिंग ड्रिंक। जामुन जामुन जो है सबके लिए अच्छा है, बड़ों, बच्चों, सबके लिए। समर्स में जो हमें प्रॉब्लम होती है, पेट में जलन होना, गला सूखना, ब्लीडिंग होना, गर्मी लगना, ये उन सब में बेनिफिट करता है। इवन खांसी, जुकाम जिन्हें कफ बहुत ज़्यादा है, उनके लिए भी ये अच्छा है। ये हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है और भूख बढ़ाने में भी हेल्प करता है। पानी पी पी के जब हमारा पेट अफारा हो जाता है तो ये उसमें भी हमारी हेल्प करता है। ओरल हेल्थ के लिए ये बहुत अच्छा है। डायबिटिक पेशेंट्स के लिए जिनको पेट की प्रॉब्लम है, लीवर में टॉक्सिन को रिमूव करने में हेल्प करता है। पथरी वालों के लिए भी ये बहुत बेनिफिशियल है। जामुन खाते वक्त हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमें जो ज़्यादा पका हुआ जामुन हो और बड़े साइज़ का जामुन हो, वो हमें खाना चाहिए। जामुन इजीली डाइजेस्ट हो जाता है। इसको खाना खाने से पहले खाना है या खाना खाने के एक डेढ़ घंटे बाद खाना है। जिनको वात दोष है उन्हें जामुन जो है लिमिटेड क्वांटिटी में खाना, उन्हें बहुत ज़्यादा नहीं खाना।
आज हम बनाएँगे समर्स की रिफ़्रेशिंग ड्रिंक जो बनेगी जामुन से। आज हम बनाएँगे जामुन लेमनेड। किचन में चलते हैं और इसको बनाना शुरू करते हैं। ये बहुत इजी है और विद इन फाइव मिनट्स ये बन के रेडी हो जाता है।
जामुन लेमनेड बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले सब्जा सीड्स लिए हैं। ये तुलसी के बीज होते हैं। इसको मैं पानी में सो कर रही हूँ। ये फाइव मिनट्स में ही फूल जाते हैं। चिया सीड्स को थ्री फोर आवर्स चाहिए होते हैं। ये बहुत जल्दी फूल जाते हैं और समर्स में ये बेस्ट हैं। ये ऑप्शनल है, अगर ये आपके पास नहीं है तो चलेगा। अब लेंगे जामुन। मार्केट में बहुत अच्छा जामुन आ रहा है और जामुन का रेट भी सही है। जामुन को अच्छे से पानी में डिप करके वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद मैंने सारे जामुन स्टेन कर लिए थे। अब मैं क्या करूँगी, इसके सीड्स अलग करने हैं और इसका पल्प अलग करना है। सीड्स के भी बहुत फ़ायदे हैं, सीड्स को फेंकना नहीं है हमें। अब मेनली ड्रिंक बनाने के लिए हमें पल्प चाहिए। मुझे यहाँ पर फोर ग्लास ड्रिंक बनाने के लिए एक बाउल जो है पल्प चाहिए जामुन का। और जो ये सीड्स हैं इनको फेंकना नहीं है, मैं आगे चल के बताऊंगी कि इसका आप क्या कर सकते हो। अब हम इस पल्प को जो है मिक्सी के जो सबसे छोटे वाला ग्राइंडर जार है उसमें पीसेंगे। इस टाइम में चाहो तो आप पुदीने के पत्ते भी डाल सकते हो, पर मैं लास्ट में डालूंगी। थोड़ा सा पानी डाल के हम इसकी पेस्ट बना लेंगे। ये बहुत सॉफ्ट होते हैं तो विद इन अ मिनट हम इसकी पेस्ट बन के रेडी हो जाएगी।
ये
हमारी फाइन पेस्ट बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। आप इसको चाहो तो डायरेक्ट इसको एज it is भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं इसको स्टेन करूँगी क्योंकि मैंने इसको बच्चों को देना है। अगर उनके मुंह में छिलके आए तो वो थोड़ा सा परेशान करेंगे। अब हम इसको अच्छे से स्टेन कर लेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा ही जो है छिलके छिलके रह जाते हैं। स्टेन करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस। इसमें मैं सबसे पहले ऐड करूँगी मीठा।
मीट।
मैंने यहाँ पर मीठे के लिए देसी खांड ऐड करी है। यहाँ पर आप अपनी चॉइस की
स्वीटनर ऐड कर सकते हो, हनी, खांड, शुगर, जो आप चाहो। उसके बाद मैंने इसमें ऐड करा है रॉक सॉल्ट, काला नमक और फिर मैंने ऐड करा है इसमें जीरा। ये सब चीज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा आपका टेस्ट हो, मीठा आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप उसके अकॉर्डिंग इन सबको कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर हम इसमें ऐड करेंगे चिल्ड वाटर। यहाँ मैं मटके का पानी यूज़ कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लेमन। ये जामुन लेमनेड है, इसमें लेमन तो जाना ही है, नींबू यहाँ पर मैं है, मैं यहाँ पर दो नींबू के रस का यूज़ कर रही हूँ। इसको हम करेंगे अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद इसको और ठंडा करने के लिए हम इसमें डालेंगे आइस और अब और इसमें फ्रेशनेस देने के लिए हम ऐड करेंगे मिंट लीव्स। ये मिंट लीव्स जो है मेरे किचन गार्डन की हैं। मिंट लीव्स को आप चाहो तो हाथ से तोड़ के या इसको क्रश करके भी आप डाल सकते हो। अब आपका रेडी है। इसको हम अब करेंगे सर्व। सर्व करने के लिए हम लेंगे सबसे पहले अपना ग्लास।
सोक्ड सब्जा सीड्स यहाँ पर।
ग्लास में हम डालेंगे, आप इस टाइम में गोंद कतीरा ऐड करना चाहो तो वो भी ऐड कर सकते हो। समर्स के लिए वो भी बहुत अच्छा है। और हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने अपना लेमनेड रेडी करा था वो। ये बहुत ही रिफ़्रेशिंग और अच्छी ड्रिंक है।
अब बात कर लेते हैं जामुन की गुठली को, इसको हमें कैसे यूज़ करना है और ये कहाँ पर बेनिफिट करेगी। जामुन की गुठली को हम अच्छे से धो के साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हम इसको सुखा लेंगे। सुखाने के बाद इसका ऊपर वाला छिलका उतार देंगे, जो नीचे से हरी गिटक रह जाएगी उसका हम पाउडर बना के रख लेंगे। पाउडर को हम खाली पेट भी ले सकते हैं या खाना खाने से पहले भी पानी के साथ ले सकते हैं। ये डायबिटिक वालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, उनके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल रखेगी। बट फिर भी आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करके ही इसका यूज़ करें। ये ड्रिंक पीने में बहुत अच्छी बनी थी, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। बाय।